हेलो गाइस, स्वागत करता हूं आपका Padhle 11th Commerce की सेवाओं में। एक इंपॉर्टेंट अपडेट ये है जो ट्वेल्थ क्लास के बारे में है कि इस चैनल को अपग्रेड करेंगे और आप जैसे ही इलेवेंथ क्लास पास कर लोगे ट्वेल्थ का कंटेंट आपको यहां पर मिलना शुरू हो जाएगा। मोस्ट प्रोबेबली अभी कुछ दिनों में ही बारहवीं की पढ़ाई पांचों के पांचों सब्जेक्ट की शुरू कर देंगे। मैंने पहले भी वीडियोस में आपको बता दिया कि आपको मैथ्स भी मिलेगा यहां पर, अकाउंटेंसी भी, इकोनॉमिक्स भी, Business Studies भी और English भी, मतलब पूरा फुल प्रूफ पूरा कोर्स आपको यहां पर मिल जाएगा। अभी बात रही है आज के वीडियो लेक्चर की, तो जिन लोगों के पेपर चल रहे हैं और जिनके शुरू होने वाले हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। मैंने यहां पर लिख दिया है कि all formulas of micro economics कराऊंगा। हाँ, ये फॉर्मूलाज या फॉर्मूलाएं दोनों आप मान सकते हो, फॉर्मूला का प्लूरल है, ठीक है। तो माइक्रो इको के सारे फॉर्मूला कराए जाएंगे। जो जो चैप्टर कवर किए गए हैं उसके बारे में देख लो। प्रोडक्शन फंक्शन के सारे फॉर्मूला बता दूंगा, थोड़ी सी न्यूमेरिकल एग्जांपल भी देके बताऊंगा ताकि आपको फॉर्मूला क्लियर भी हो जाए एंड टू एंड, ठीक है ना। फिर कॉस्ट का चैप्टर, रेवेन्यू का चैप्टर, elasticity of supply का चैप्टर, प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम का चैप्टर। गाइस आपके सीबीएसई Term 2 के सिलेबस में से डिलीट तो हो गया है, लेकिन कुछ कुछ स्कूल हैं जो उस सीबीएसई के पैटर्न को फॉलो नहीं कर रहे हैं, तो उन स्टूडेंट्स के लिए लास्ट में प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम के भी न्यूमेरिकल्स के लिए मैं कुछ फॉर्मूलाज बताना चाहूंगा। पूरी सेटिस्फेक्शन होनी चाहिए यार। अब जैसे जैसे तुम बोलते जा रहे हो, कोर्स पूरा खत्म कर दिया है, प्लेलिस्ट बना दी है, Microeconomics की अलग प्लेलिस्ट है, मैक्रो इकोनॉमिक्स की सॉरी Statistics की अलग प्लेलिस्ट है, मैक्रो तो तुम्हारी ट्वेल्थ क्लास में आएगी, ठीक है। और फिर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है उसकी अलग प्लेलिस्ट है, सैंपल पेपर भी सॉल्व करा दिए हैं। तो आप प्लेलिस्ट में जाकर अपनी मनपसंद वीडियो, मतलब जो तुम्हारी रिक्वायरमेंट है, जिसमें तुम अभी वीक फील कर रहे हो, लगता है कि इसको दोबारा करने की जरूरत है, वो वीडियोस दोबारा देख सकते हो, ठीक है ना। तो ये वाले सब चैप्टर्स कवर करने वाले हैं। तो शुरुआत करेंगे प्रोडक्शन फंक्शन के चैप्टर के साथ गाइस, ठीक है जी। तो चलो आगे बढ़ते हैं। प्रोडक्शन फंक्शन वाले चैप्टर आपको याद दिलाना चाहूंगा मैं, शॉर्ट में ऐसे लिखता हूं प्रोडक्शन को और फंक्शन को ऐसे लिखता हूं, और याद ये नहीं दिलाना, याद ये दिलाना है कि production function law of variable proportion वाला चैप्टर है। यहां पर शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म की बात होती थी, ठीक है ना। यहीं पर फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन की बात होती थी। यहां पर तुम्हें तीन चीजें मिलेंगी न्यूमेरिकल के लिए, एक एपी, फिर एमपी और फिर TP. Average product, marginal product, total product. इनको पूरा पूरा हम एवरेज फिजिकल प्रोडक्ट भी लिख सकते हैं, मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्ट भी लिख सकते हैं, टोटल फिजिकल प्रोडक्ट भी लिख सकते हैं। अब गाइस इनके फॉर्मूलाज फॉर्मेशन कैसे हुए ये आप जान लोगे तो न्यूमेरिकल सॉल्व करने में बहुत हेल्प हो जाएगी। चलो जी शुरुआत करते हैं पहले टोटल प्रोडक्ट के फॉर्मूले से। शीट थोड़ी चेंज करूंगा, यहां पर आएंगे तो गाइस मैं इसको टीपी ही लिखूंगा। एमपी की वैल्यूज को ऐड करते चलो तो हमें टीपी मिल जाता है। तो ये जो साइन है इसको समीशन बोलते हैं। कैसे मैं बोल रहा हूं, मान लो एमपी की वैल्यूज लिखी हुई है टू वन जीरो वन, ये लिखी है मान लो। तो अगर मुझे टीपी कैलकुलेट करना है तो क्यूमुलेटिवली इन वैल्यूज को ऐड करता रहूं, यानी यहां पर टू लिखा, टू प्लस वन Three, three plus zero again three, three plus one यहां पर फोर, ऐसा कुछ आ सकता है। तो गाइस ये वैल्यूज के बारे में है, ठीक है ना। तो एमपी की वैल्यू को क्यूमुलेटिवली जोड़ते रहो। अगर तुम्हें स्टैट्स की याद आ रही हो तो ये फ्रीक्वेंसी की तरह मान लो और इसको क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी की तरह मान लो, ऐसे ही उसको ऐड कर करके निकालते थे ना, ठीक है। दूसरा, टोटल प्रोडक्ट का एक फॉर्मूला और होता है, ये होता है जी average product multiplied by variable factor. ऐसे तो लिखते हैं थ्योरेटिकली, लेकिन इसको माना जाएगा ऐसे, total product is equal to average product multiplied by labour, क्योंकि ज्यादातर रेफरेंस बुक में इवन एनसीईआरटी में भी जो वेरिएबल फैक्टर है वो लेबर अज्यूम किया हुआ है। इससे एक बात और पता चलती है, तुम लोग कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ कि आपके स्कूल में कौन सी रेफरेंस बुक से पढ़ाई हो रही है, ताकि मैं उस पर्टिकुलर बुक के क्वेश्चंस उठा के सॉल्व करा दूं, ठीक है ना। वो भी हो जाएगा, काम सारे होंगे। तुम बताओ, तरीका बताओ कि तुम्हें किस चीज की नीड है, जो डिमांड करेंगे वो सप्लाई भी होगी यार, ठीक है ना। तो टोटल प्रोडक्ट के गाइस दो ही फॉर्मूलाज हैं, ये वाला और ये वाला। अब इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग अगर टीपी की वैल्यू निकालनी हो तो हमें यहां पर एपी की वैल्यू जो भी गिवन होगी व्हाटएवर, उसके साथ लेबर यानी वेरिएबल फैक्टर की वैल्यू भी गिवन होगी। लाइक इधर फोर लिखा है, इधर थ्री लिखा है, तो ऑब्वियसली टीपी इन दोनों को मल्टीप्लाई करके आएगा, ये हो जाएगा twelve. Okay guys, equal to लिख दिया, आप चाहे इसको मत लिखना, ठीक है। तो टीपी क्लियर किया है, अब आपको क्लियर करता हूं एपी एवरेज प्रोडक्ट। इसका formula total product divided by variable factor होता है, उसकी जगह मैं लिख दूंगा लेबर। ज्यादातर बुक्स में ये लेबर ही यूज किया है। तो जहां जहां हमें टीपी की वैल्यू गिवन होगी, लाइक दस, अठारह और कुछ और वैल्यू ले लो यहां पर ट्वेंटी फोर, ये वैल्यूज गिवन है। तो यहां पर अगर एपी निकालना होगा तो गाइस एपी की वैल्यू निकलेगी टीपी अपॉन लेबर, तो साथ में लेबर यानी वेरिएबल फैक्टर की जरूरत आपको पड़ेगी। मान लो ये गिवन है जीरो वन टू ऐसे करके, तो एपी की वैल्यू टेन अपॉन जीरो, जिसके भी अपॉन में जीरो होगा तो वो नॉट डिफाइंड होता है, डैश लिखते हैं नॉट डिफाइंड को इकोनॉमिक्स में, ठीक है। टीपी अपॉन लेबर तो एटीन, टीपी अपॉन लेबर तो ट्वेल्व। तो ये कुछ वैल्यूज है, मैं आपको सैंपल एग्जांपल देकर दिखा रहा हूं कि ऐसे हम न्यूमेरिकल्स को कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर आपको थोड़ा बहुत कॉन्फिडेंस आ रहा है तो अपनी रेफरेंस बुक से पहले कुछ एग्जांपल्स सॉल्व करना शुरू करो, उसके बाद अनसॉल्व वाले क्वेश्चंस पर आओ। और बाकी मैंने बता ही दिया कि आप चाहते हो कि मुझसे सॉल्व कराना तो कमेंट सेक्शन में बुक का नाम लिखकर बताओ, मैं वहां से खुद न्यूमेरिकल उठा के तुम्हें करा दूंगा, ठीक है जी। तो ये एपी की वैल्यू हो गई। गाइस यहीं पर देख लो एमपी की वैल्यूज, एमपी को टीपी से कैलकुलेट करेंगे तो यहां पर लिखते हैं TP N minus TP N minus one. तो ये जो लिखा है ये नंबर ऑफ वेरिएबल फैक्टर है, यानी यहां पर अगर मैं एमपी की वैल्यू को कैलकुलेट करूं तो सपोज करो ये वाली वैल्यू मुझे एमपी की कैलकुलेट करनी है, तो जो भी सामने वैल्यू लिखी है टीपी की माइनस जो भी इससे पहले वैल्यू होगी, तो सामने वैल्यू लिखी है टेन, 10 से पहले क्या वैल्यू होगी यहां पर मेंशन नहीं है, हमें पता नहीं है, तो 10 माइनस हमें पता नहीं है, तो आंसर भी आएगा हमें पता नहीं है। जो चीज नॉट डिफाइंड होती है उसको डैश लिखते हैं। ऐसा मैंने कैसे आइडिया लगाया कि 10 से पहले वैल्यू, वैल्यू जो है मुझे पता नहीं है, क्योंकि गाइस देखो सामने कोई भी वेरिएबल फैक्टर यूज नहीं किया, ठीक है। अगर मैं यहां पर इस वैल्यू को कैलकुलेट यूज कर, मतलब कैलकुलेट करता तो देखो सामने वाली टीपी की वैल्यू 18 है, उससे पहले टीपी की वैल्यू 10 है, तो 18 माइनस 10 8 आ जाएगा, ठीक है जी। यहां पर एमपी की वैल्यू को कैलकुलेट कर लो, सामने जो भी वैल्यू लिखी है माइनस उससे पीछे जो भी वैल्यू लिखी है, तो 24 माइनस 18 इट इज 6। तो एमपी की वैल्यूज जब भी आपको कैलकुलेट करनी हो तो टीपी की वैल्यूज में डिफरेंस निकालते रहो, ठीक है ना। और एक और तरीका है, यहां पर लिखते हैं delta TP upon delta variable factor यानी लेबर, ऐसे वैल्यूज भी लिख देते हैं। तो इस फॉर्मूले को जस्टिफाई करते हैं अगले इसमें। मान लो यहां पर लेबर की वैल्यू लिखी है गाइस 1 2 4 और टीपी की वैल्यू लिखी है 10 18 और 30। बोला एमपी की वैल्यू को निकालो, तो एमपी की वैल्यू निकाल दो, आ, 10 माइनस इससे पीछे वाली वैल्यू, इससे पीछे जीरो होगी वैल्यू क्योंकि 1 लेबर यूज किया है, जीरो लेबर पर टीपी जीरो होता है, तो 10 माइनस 0 इट इज 10, फिर 18 माइनस 10 8, फिर 30 माइनस 18 12 होता है। लेकिन ये 12 जो वैल्यू है ये सही नहीं है, क्योंकि जब भी हम ऐसे माइनस कर करके वैल्यू निकालते हैं तो लेबर के अंदर 1 1 का इंक्रीज होता रहता है, एक एक सिंगल सिंगल का गैप होता है। गाइस यहां पर देखो 2 यूनिट का गैप है, तो यानी ये चेंज इन लेबर है डेल्टा एल, 2 यूनिट का गैप है। तो हम भी क्या करेंगे, यहां पर जो भी हमने वैल्यू निकाली है वो इस गैप से डिवाइड कर दो, ये आंसर आ गया 6। तो इस सेंस में एमपी का फॉर्मूला बनता है delta TP upon delta labour. Delta का मतलब चेंज है, ये जो हम चेंज है ना 30 और 18 का बीच का गैप ये 12 है, तो यहां पर 12 लिखा हमने, ठीक है जी, और उसमें चेंज 2 है तो यहां पर 2 लिखा, तो आंसर 6 आ गया। अगर यहां पर गैप 4 से 7 हो जाता, मान लो 3 का गैप हो जाता और यहां 30 से 39 हो जाता, तो गाइस हम क्या करते हैं, इनके बीच का गैप 9 है डिवाइडेड बाय इन दोनों के बीच का गैप 3 है, फिर हमारे पास 3 आता आंसर इसका। तो ये कैलकुलेशन के हिसाब से बताया है। तो कुल मिला के तीनों के फॉर्मूले मैंने आपको बता दिए। अब आते हैं दोस्तों कॉस्ट वाले चैप्टर पे। कॉस्ट वाले चैप्टर से फॉर्मूलाज करेंगे तो इसमें 7 लोग हैं। पहला टी फैमिली की बात कर लेते हैं, total cost, total fixed cost, total variable cost, ठीक है जी। फिर average cost, average fixed cost और एवरेज वेरिएबल कॉस्ट, फिर मार्जिनल कॉस्ट। तो गाइस ये 7 लोग हैं, इन सातों के फॉर्मूलाज करेंगे, ठीक है। पहले टी फैमिली का करेंगे, फिर ए फैमिली का करेंगे, फिर एमसी का करेंगे। तो सब ऊपर लिख रहा हूं। टोटल कॉस्ट का फॉर्मूला होता है total fixed cost plus total variable cost. Formula ये अकेला टोटल कॉस्ट का है, आप इससे एक दो फॉर्मूले और बना सकते हो, बनाते हैं अभी थोड़ी देर में बनाते हैं। एवरेज कॉस्ट का फॉर्मूला होता है average fixed cost plus average variable cost.
फॉर्मूला ये एवरेज कॉस्ट का है, इससे भी दो तीन फॉर्मूलाज बन सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं यहां से कैसे, जैसे टीसी, टीएफसी और टीवीसी का टोटल है, आप इस इक्वेशन में थोड़े से चेंजेस ले आओ, लाइक टीवीसी को यहीं रहने दो, टीएफसी उधर जाके माइनस कर दो, तो एक नया फॉर्मूला आएगा TVC is equal to TC minus TFC. तो ये सिर्फ इसी फॉर्मूले से निकला हुआ फॉर्मूला है। और सेम तरीके से गाइस अगर टीएफसी को वहीं रहने देते, टीवीसी को उधर ले जाते, तो टीएफसी का फॉर्मूला बन जाता टीसी माइनस टीवीसी। ओके, तो टी फैमिली में आपस में ऐसे फॉर्मूलाज बनाए गए हैं। अब ए फैमिली में सिंपल ऐसा ही होता है, आप एएफसी को इधर रहने दो और एवीसी को उधर ले जाओ, तो AFC is equal to AC minus AVC formula बन गया। ऐसे ही सिमिलरली एवीसी का फॉर्मूला भी बन सकता था, इसको इधर ही रहने दो, एएफसी को उधर ले जाओ, तो AVC is equal to AC minus AFC. तो ये कुछ ए फैमिली से डिराइव हुए फॉर्मूले हैं और दूसरे टी फैमिली से। आपस में लिंक देखिए। अब एवरेज कॉस्ट के ऊपर बात कर रहे हैं, एवरेज कॉस्ट होता है टोटल कॉस्ट अपॉन आउटपुट। यहीं से टोटल कॉस्ट का एक और फॉर्मूला निकलता है, टोटल कॉस्ट हो जाता है average cost multiplied by output, है ना, वो ऊपर चला गया, तो यहां से फॉर्मूला हो गया। ऐसे ही गाइस एएफसी का फॉर्मूला टीएफसी से निकलता है ना, AFC is equal to TFC upon output, तो टीएफसी का फॉर्मूला भी यहां से बनाया जा सकता है, TFC is equal to AFC multiplied by output, ठीक है जी, ये भी एक फॉर्मूला है। In the same sense AVC देख लो, ये होता है टीवीसी अपॉन आउटपुट, तो टीवीसी भी हो गया एवीसी मल्टीप्लाइड बाय आउटपुट। क्या कर दिया मैंने, बस आउटपुट को ऊपर ले जाके मल्टीप्लाई कर रहा हूं। तो अभी यहीं रुके रहना, कंफ्यूज मत होना, कंफ्यूज मत होना। टोटल बताता हूं फॉर्मूले कितने किए हैं। पहला फॉर्मूला, दूसरा फॉर्मूला, ये दो फॉर्मूले मेन किए हैं, उसके बाद तीसरा, चौथा और पांचवा। गाइस ये पांच फॉर्मूलाज हैं, ठीक है ना। पांच फॉर्मूलाज में बस कैलकुलेशन के हिसाब से ऊपर नीचे चल रहे हैं हम, यानी इधर डिवीजन उधर मल्टीप्लीकेशन, जब चेंज करते हैं वो तो इक्वेशन का चक्कर होता है, वो बहुत छोटी क्लासेस में सिखाया जाता है। तो इन फॉर्मूला से ये सब अलग अलग से चीजें बन जाती है जो तुम्हें न्यूमेरिकल में कैलकुलेशन में थोड़ी आसानी देती है, ठीक है। अब आते हैं मार्जिनल कॉस्ट पे। मार्जिनल कॉस्ट भी इंपॉर्टेंट है। तो गाइस मार्जिनल कॉस्ट को हम कैलकुलेट कर सकते हैं टीवीसी से, TVC N minus TVC N minus one. वैसे ही मतलब जैसे कि डिफरेंसेस निकाल रहे थे दो दो टर्म्स का, ठीक है। और या फिर आप इसको यूज कर सकते हो ऐसे ही delta TVC upon delta Q. For example अगर मैं बात करूं टीवीसी की और इधर आउटपुट गिवन है, आउटपुट वन से फोर गिवन है, टीवीसी की वैल्यू टेन से मान लो नाइनटीन गिवन है, तो एमसी निकालना है। तो गाइस यहां पर शुरू में वैल्यू एमसी की जीरो आएगी। क्यों आएगी जीरो, जरा ये देख लेना। जीरो आने का रीजन है मेरे पास, वन आउटपुट पे दस रुपए की टीवीसी है, तो इससे पहले आउटपुट भी जीरो होगा, तो जीरो आउटपुट पे टीवीसी जीरो होती है, तो गैप आ गया जीरो। अब देखो यहां पर निकाल रहे हो तो इन दोनों का गैप नाइन है, इन दोनों का गैप से डिवाइड करो इसको, चार और एक का गैप थ्री है, तो आंसर यहां पर थ्री आ जाएगा।
साफ लिख देता हूं, थ्री आ जाएगा जी, ठीक है ना। तो एमसी ये वाला फॉर्मूला कैसे सपोर्ट हो रहा था ये बता दिया। अब जो बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर किसी किसी बुक में तो फॉर्मूला लिखा है MC is equal to TC N minus TC N minus one, और या फिर MC is equal to delta TC upon delta Q, यार ये भी लिखा है। तो गाइस दोनों फॉर्मूलाज ठीक है, जो आपके कोर्स में दिया हुआ है वो शॉर्ट रन के फॉर्मूलाज है, शॉर्ट टर्म के फॉर्मूलाज हैं। तो शॉर्ट रन में आप दोनों फॉर्मूला से जो आपको सूट लगता है, जो वैल्यूज गिवन है उसके हिसाब से कैलकुलेट करके देख लो, आंसर बिल्कुल सेम आएगा, ठीक है ना। करके भी देख लेना जब न्यूमेरिकल एग्जांपल आप उठाओगे। तो गाइस <clears throat> ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। और कॉस्ट का चैप्टर खत्म हुआ तो रेवेन्यू पे आ जाते हैं। रेवेन्यू में बेचारी तीन चीजें हैं, एक ही पेज पे लिख के बता दूंगा। पहला एवरेज रेवेन्यू, इसको कैलकुलेट करते हैं टोटल रेवेन्यू अपॉन क्वांटिटी से। और गाइस एवरेज रेवेन्यू को प्राइस के इक्वल जो वैल्यू होती है वो मानते हैं, तो प्राइस और एवरेज रेवेन्यू आप सेम मान सकते हो as far as your numericals are concerned, ठीक है जी। फिर आते हैं इसी फॉर्मूले से एक और नया फॉर्मूला निकल रहा है, टीआर हो जाता है एवरेज रेवेन्यू इनटू क्वांटिटी, या फिर एवरेज रेवेन्यू ना हो तो प्राइस गिवन होगा इनटू क्वांटिटी। और बताता हूं, मार्जिनल रेवेन्यूज की वैल्यू को क्यूमुलेटिवली जोड़ते रहो तो भी टीआर की वैल्यू आ जाएगी। टीआर के इतने सारे फॉर्मूलाज हो गए। एमआर कैसे है बेचारा, ये simple T R N minus T R N minus one लिखो, या फिर इसको लिखो delta T R upon delta Q, ठीक है जी। मतलब ये टोटल रेवेन्यू के फॉर्मूलाज हैं। और आपको पता ही है कि यूट्यूब पे आप इसको देख रहे हो तो आप जब चाहे वीडियो को पॉज कर सकते हो और जो कंटेंट आपको अपनी कॉपी के अंदर नोट करना है उसको नोट कर सकते हो यार, ठीक है ना। अभी जस्ट फॉर्मूलाज की लिस्ट बना लो, मतलब प्रॉपर अगर मैं न्यूमेरिकल्स पूरे सॉल्व नहीं करा रहा, आप फॉर्मूलाज की लिस्ट बनाओ और आप मुझे वो चैप्टर बताओ कि जिस चैप्टर के आपको न्यूमेरिकल्स में ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है ना, उसके हिसाब से बताऊंगा। और अगर आप मुझसे फेसबुक या Instagram पे कनेक्टेड हो, ठीक है, लव कौशिक नाम है मेरा, आप जानते ही हो, ठीक है, अगर कनेक्टेड हो तो वहां पर शायद कोई फोटो भेजो क्वेश्चन की जिसको मैं यहां पर लगाऊं और उस क्वेश्चन को सॉल्व करके दिखाऊं। वो मैसेंजर पे चली जाती है फोटो, Instagram पे भी फोटो आती है। अगर आप पीडीएफ सेंड नहीं कर रहे तो यार फोटो प्लीज वो सेंड करना जिसकी क्वालिटी थोड़ी ठीक ठाक हो, मतलब वो मुझे विजिबल हो, और या फिर मैं उस पिक्चर को यहां पर भी लगाऊं तो फिर आपके लिए भी वो फिर दोबारा विजिबल हो। ऐसा ना हो कि, आ, कि वो उसकी क्वालिटी खराब हो तो फिर मैं यहां पर भी लगाऊंगा ना तो आपको दिखाई नहीं देगी साफ साफ वो, ठीक है। तो अच्छी क्वालिटी हो ये देख लेना बस, ठीक है जी। तो मैं इसको सॉल्व करने का पूरा तरीका बताऊंगा। तो गाइस ये रेवेन्यू चैप्टर के पूरे फॉर्मूलाज हैं, ज्यादा फॉर्मूलाज नहीं है। बिल्कुल इसी तरीके से प्रोडक्शन फंक्शन वाले फॉर्मूलाज थे। अब फर्क क्या है कि रेवेन्यू वाले चैप्टर के अंदर बार बार क्वांटिटी सोल्ड की बात होती है, जो भी क्यू के बारे में बात कर रहे हैं। ये देखो पेन का कलर चेंज करके बताता हूं आपको।
ठीक है जी, ये क्वांटिटी बार बार यूज हो रही है ना। लेकिन, अ, जो कॉस्ट वाला चैप्टर था, यहां पर जब भी क्वांटिटी की बात होती है, ये क्वांटिटी सोल्ड होती है, सॉरी ये आउटपुट प्रोड्यूस होता है, जितना प्रोडक्शन किया है। लिख तो क्वांटिटी क्यों ही रहे हैं, लेकिन एक दिल से भी डिफरेंस समझना चाहिए। फिर जो प्रोडक्शन फंक्शन में यहां पर क्वांटिटी का यूज नहीं होता, यहां पर लेबर यानी वेरिएबल फैक्टर का यूज होता है गाइस, ठीक है ना। आपको पता होना चाहिए कि जो अपॉन में हम डिवाइड कर रहे हैं, जिस वैल्यू को ले रहे हैं, वो वैल्यू एक्चुअली है कौन सी। तीनों चैप्टर में थोड़ा थोड़ा फर्क है। तो रेवेन्यू के चैप्टर तक हो चुके हैं, इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई वाले चैप्टर पे आते हैं। इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई में मेन इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई का फॉर्मूला है percentage change in quantity supplied divided by percentage change in price of the commodity. तो गाइस ये मेजर फॉर्मूला है परसेंटेज मेथड के थ्रू। आपको ये भी बताना चाहूंगा कि इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को कैलकुलेट करने के और भी मेथड्स होते हैं, लेकिन आपके सिलेबस में यही वाला मेथड है हाल फिलहाल, ठीक है जी। तो इस वाले मेथड को और छोटा किया हुआ है। कैसे छोटा किया हुआ है? अगर आपके पास ये वाली value percentage change in quantity supplied given नहीं है, तो इसकी जगह हम लिखते हैं change in quantity upon old quantity multiplied by 100। फिर इसकी जगह लिखते हैं change in price upon old price, जिसको इनिशियल प्राइस भी बोलते हैं या फिर, अ, ओरिजिनल प्राइस भी बोलते हैं, ठीक है ना, अपॉन ये। तो गाइस अब कैलकुलेशन करेंगे, 100 से 100 कैंसिल करने की कोशिश करेंगे, तो हमारे पास जो वैल्यूज आती है फाइनली वो change in quantity upon change in price multiplied by original price upon original quantity. ये फॉर्मूला बन जाता है इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई का अकॉर्डिंग टू परसेंटेज मेथड। ये भी परसेंटेज मेथड का फॉर्मूला है, ये भी परसेंटेज मेथड का फॉर्मूला है, तो इसका बड़ा यूज होता है, ठीक है ना। जब भी आप इसका आंसर निकाल रहे हो तो न्यूमेरिकल आएगा, तो आंसर में आपको कंक्लूजन जरूर देना है, उसका एक नंबर है। कंक्लूजन में क्या देना है, इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई की वैल्यू आपकी 1 आई है, 0 आई है, या इंफिनिटी आई है, या मोर देन 1 है, या लेस देन 1 है। इन पांचों में से कोई एक कंक्लूजन निकलेगा जी। इसके अलावा स्लोप ऑफ सप्लाई कर्व देख लो, सप्लाई कर्व का स्लोप भी होता है, तो उसका फॉर्मूला भी आपको जानना जरूरी है। Slope of supply curve delta P upon delta Q है, change in price upon change in quantity. अगर आप पीछे जाओगे तो पीछे देखो, अ, इसके यहां पर delta Q upon delta P लिखा है, इधर delta P upon delta Q है। तो इसके हिसाब से अगर मैं इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को कनेक्ट करूं तो मेरा formula 1 upon slope multiplied by यही प्राइस इंटू क्वांटिटी। तो इलास्टिसिटी का फॉर्मूला ये भी बन सकता है। तो इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई और स्लोप का नेगेटिव रिलेशन है गाइस। स्लोप डिनोमिनेटर में जैसे जैसे इसकी वैल्यू बढ़ेगी इसकी वैल्यू कम हो जाएगी। तो एक कनेक्शन है, मतलब समझाने की कोशिश नहीं है, आपका रिवीजन पर्पज से ही मैं ये सब चीजें करा रहा हूं। तो ये formulas guys elasticity of supply का ही मैंने करा दिया, यहां पर खत्म होता है। अब इसके बाद क्या है, इसके बाद आपको कराऊंगा प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम, फिर कुछ और इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा, जल्दी खत्म कर रहा हूं, ठीक है जी। तो गाइस प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम में क्या है कि इसके अंदर आपसे पूछेगा वो लेवल ऑफ आउटपुट बताओ जहां पर प्रॉफिट मैक्सिमाइज हो रहा हो या फिर प्रोड्यूसर अपना इक्विलिब्रियम अचीव कर रहा हो। तो लेकिन यहां पर मैं आपको बताऊंगा कि उसकी दो कंडीशन होती है। पहली कंडीशन ये जहां पर एमआर और एमसी एक दूसरे के बराबर हो, ये जस्टिफाइड होनी चाहिए। दूसरी कंडीशन ये कि ये अचीव होने के बाद after this value of MC must be rising. ठीक है जी, ये तो कंडीशन है, लेकिन हाल फिलहाल यहां पर तो जस्टिफिकेशन नहीं दूंगा। जस्टिफिकेशन मैं देना चाहता हूं प्रॉफिट के लिए। अगर प्रॉफिट कैलकुलेट करना आएगा तो क्या करोगे? तो गाइस प्रॉफिट होता है टी आर माइनस टी सी, कहीं कहीं लिखा होगा रेवेन्यू माइनस कॉस्ट, ये भी चल जाएगा, ठीक है ना। रेवेन्यू मतलब टोटल पैसे कितने मिले मुझे, मान लो दस रुपए मिले मुझे कोई सामान बेचने के बदले, और ये पैसे मैंने कितने खर्च किए थे उसको सामान को बनाने के लिए, तो दस माइनस आठ, दो रुपए का प्रॉफिट हो गया। ठीक है जी, ये हमारा प्रॉफिट है। अगर एवरेज प्रॉफिट बोले तो इसकी जो भी वैल्यू आएगी प्रॉफिट की, प्रॉफिट को पाए साइन से आप डिनोट कर सकते हो। तो एवरेज प्रॉफिट वैसे इकोनॉमिक्स में इतना ज्यादा पूछा नहीं जाता स्कूलों के अंदर, तो जो भी आपका प्रॉफिट आया है टोटल उसको डिवाइडेड करना आउटपुट से, तो एवरेज प्रॉफिट भी हमारे पास आ जाएगा। तो गाइस ये कुछ फॉर्मूलाज मैंने बताने की कोशिश की, कमेंट सेक्शन में आपने पूछे थे तो बिल्कुल बताया। आ, अगला वीडियो लेक्चर कौन से टॉपिक के ऊपर बनाऊं, एक तो मुझे ये सजेस्ट करो अपने कमेंट सेक्शन में, और अगर कुछ चैप्टर्स के न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस करानी है वो बता दो, किसी बुक से करानी है वो बता दो, अपनी तरफ से कराऊं मैं ये भी बता दो। मतलब जिसमें ज्यादा मुझे लगेगा कि आप लोगों ने ज्यादा कमेंट्स किए हैं और ज्यादा पूछा है, मैं उस चीज के ऊपर सबसे पहले वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। ट्वेल्थ सेगमेंट पे भी काम कर रहे हैं, ट्वेल्थ भी जल्दी शुरू होने वाली है, उसका वेट भी खत्म होगा। उससे पहले मैं आपको बताऊंगा अभी एक दो दिन के अंदर एक वीडियो, दो चार दिन लगा लो आज गाइस, मतलब होली के आसपास एक वीडियो आएगी जिसमें चार्टेड अकाउंटेंट के बारे में पूरा बताऊंगा, सीए कैसे बनते हैं, सीए की सैलरी कितनी होती है, सीए बनने में कितना टाइम लगता है, आ, कितने पैसे तुम्हारे खर्च होंगे, फीस कितनी लगती है, कोचिंग लेनी पड़ेगी या नहीं लेनी पड़ेगी, कौन कौन से सब्जेक्ट पे ज्यादा ध्यान देना है, वो सारे डाउट्स सीए से रिलेटेड तुम्हारे खत्म कर दूंगा। ठीक है, तो गाइस आज के वीडियो लेक्चर में इतना ही बताना चाहता था। अगले वीडियो लेक्चर में मिलते हैं, कुछ अच्छा तुम सजेस्ट करोगे तो कुछ अच्छा कंटेंट आपके सामने पेश किया जाएगा। तो थैंक यू सो मच दोस्तों, नमस्कार।